आहाँ आपका जाना पहचाना संगीत गुञजा और देखिए जाग उठी मधूर मशूर फिल्म संगीत के बचपन और जवानी की यादें याद की आदिल ने कहा हो तुम जूमती बहार है कहा हो तुम प्यार से पुकार लो जहां हो तुम प्यार से पुकार लो जहां हो तुम याद की आदिल ने कहा हो तुम अरे भई यहीं तो हैं वो सुर्मई मनभावन यादें जिहां यहीं दुनिया के सबसे ज़धे लंबे अर्से तक चलने वाले रेडियो प्रोग्रामsi गीत माला के इस नये सिलसले में जिसका प्यारा सा नाम है गीत माला की च्छाओ में इस रसीली जूमती मुस्कराती गीतमाला की छाओं में सुरों की रिमचिम के साथ साथ फिल्म स्टार्स की आवाजों की किरने भी विखरेंगी क्योंके बैनौर भाईयो हमारे फिल्मी गीत हमें हसीन फिल्म स्टारों से भी तो जोड़े रखते हैं देखिए जब भी हम रेडियो पर या सीडी या कसेट प्लेयर से ये फिल्मी गीत सुनता है न तो चाहे उन गीतों के फिल्में हमने देखी हो या न देखी हो हमें यू लगता है जैसे उन गीतों के फिल्मी सितारे अजनवी रही बलके अपने बन कर हमारे पास बैठ कर हमें स पीने से लगा रहे हो जाने ना नजर पहचाने जिगर ये कौन जो दिल पर छाया आवाज ये किसकी आती है जो छेड के दिल खो जाती है मैं सुनके जिसे शर्मा जाती है है कौन जो मुझे में समाया मेरा अंग अंग मुस्काया जाने ना नजर पहचाने जिकर ये कौन जो दिल पर छाया मुझे रोज रोज तड़ पाया मुझे रोज रोज तड़ पाया गूंदेंगे उसे हम तारों में सावन की ठंडी बहारों में पर हम भी किसी से कम तो नहीं क्यों रूप को अपने चुपाया मुझे रोज रोज तड़ पाया जाने न नजर पहचाने जिकर ये कौन जो दिल पर छाया मेरा अंग अंग मुस्काया मेरा अंग अंग मुस्काया बिन देखे जिसको प्यार करूं गर देखो उसको जान भी दूँ बिन देखे जिसको प्यार करूं गर देखो उसको जान भी दूँ एक बार कहो ओ जादू कर ये कौन सा खेल रचाया मेरा अंग अंग मुस्काया जाने न नजर पहचाने जिगर ये कौन जो दिल पर छाया मेरा अंग अंग मुस्काया बहन और भाईयों से कई वॉल्यूम जोर भी है इन में बजेंगे वो गीत भी जो बहुत हिट हो है और कुछ वो खूबसूरत गीत भी जनें लोक प्रेता की धूब तो कुछ कम मिली मगर संगीत के आशिकों के प्यार के च्छाओं में ये हमेशा हमेशा बसे रहेंगे और आपका ये रेडियो साथी अमीन सायानी ये तमाम लाजवाब गीत आपको सुनवाता जाएगा अपनी कहानी से मिलाए कर दीमा और भै कभी कभी तो उस जमाने के गीत खूद आपको बताएंगे उनकी अपनी महपतों के अफसाने अपताना लिक रही हूँ जब तू नहीं ता कुछ भी नहीं है बहार में जब तू नहीं ता कुछ भी नहीं है बहार में जी चाहेता है मूबी ना देखू बहार का आपों में रंगों भर के तेरे इंकजार का अब ताना लिख रही हूँ हासिल है यूता मुझ को जमाने की दौलते लेकिन असे बुलाई लेकिन असे बुलाई हूँ एक तो गवार का आँखों में रंगों भर के तेरे इंकजार का अब ताना लिख रही हूँ आजाके अब ता आप में आँसों भी आगए आँसों भी आगए आजाके अब ता आँक में आँसों भी आगए ता वर चलकू उठा मेरे सब रो खरार का आँकों में रंगों भरके तेरे इंकजार का अपसाना लिख रही हूँ दिले बेकरार का उपों में रंगों भर के तेरे इंतजार का अच्छा आप जब जब बताईए क्या याद है आपको कि ये गीत किस फिल्म स्टार ने गाया था मगर फिल्म स्टार बनने से पहले गाया था अरे आपने मुझे नहीं पैचाना मैं कली का रूप फूलों का सिंगार कोमलता की देवी तुन तुन जी हाँ तुन तुन जो कॉमेटी स्टार बनने से पहले बड़ी गजब की सिंगर भी थी और बहनों भायों गीत माला की चाओं में और भी कई फिल्मी सितारों के आवाजे जुड़ी हुई हैं आपके दिल पर धावा बोलने के लिए तयार हिएगा अच्छा गीत माला की चाओं में के वॉलिम्स में हैं कुछ वो मधर गीत जो मैंने रेडियो प्रोग्राम गीत माला में सन 1952 और 1953 में बजाये थे उन बरसों में गीत माला की संगीत चुड़ी यानि के हिट परेड शुरू नहीं हुई थी बस मैं तब तक के बढ़िया बढ़िया गीत चुनकर बजाया करता था वो पुराने यादकार गीत जिनने सुनने के दिए गीत माला के करूडों संगीत प्रेमी आज भी बेताव र की बिन शूला जे आज पत जड़ जेता जीवन नेरा पी बिन सुना दे पत जड़ जैसा जीवन मेरा पी बिन सुना दे मन बिन तन जू जल बिन नदिया जू में सुनी बिना सगरिया मन बिन तन जू आरों की तो रहन अधे दे जड़ों की तो रहन अधे दे बद है मेरा दिन भी अधे रा भी बिन सुना दे बिन सुना दे आई मधूरित बसंत बहार दे पूल पूल परब्रवार गूल तकिया दरि महर हमार दे आई मधूरित बसंत बहार दे महर हमार दे आई मधूरित बसंत बहार कब लगने ननद्वार सजाओं देप जलाओं देप भुताओं कब लगतर दिवार दे आई मधूरित बसंत बहार दे आई मधूरित बसंत बहार अचा भाई 1952 में एक्जैक्ली कौन सी तारिख को शुरू हुई थी आपकी गीतमाला यह मुझे भी याद नहीं था आखर अभी कुछ अर्सा पहले जैपूर के गजब के गीतमाला प्रेमी प्रोफेसर अनिल भारगव ने एक किताब लिखी गीतमाला का सुरीला सफर और उसमें उन्होंने बताया कि उनके पिता और फिर खुद अनिल भारगव गीतमाला के बिलकुल पहले प्रोग्राम से ही हर हफ़ते बरसों तक उसमें बजने वाले सभी गीत सुनकर नोट किया करते थे एक नोट बुख में और गीतमाला का वो सबसे पहला प्रोग्राम नंबर एक ब्रोडकास्ट हुआ था उन्निस सो बावन की तारीख तीन दिसम्बर को यानि उसी साल तीन दिसम्बर से पहला कदम जुदा न कर सकेंगे हम को जमाने के सितंगे जमाने के सितंगे दुनिया में ये पहला कदम ले उठा प्यार भी अगड़ाई है दिल भी जमान अजी ऐसे में लिये जाते हो तुम बोलो कहाँ दूर दुनिया की निगाहों से कहीं जाएंगे हम ओ कहीं जाएंगे हम प्यार की दुनिया में ये पहला कदम ओ पहला कदम बड़े अर्मानों से रखा है बलम तेरी पसम ओ बलम तेरी पसम प्यारी की दुनिया में ये पहला पदम हो ओ पहला पदम तेरी दो आखों में दिखते हैं मुझे दोनों जहां इन्ही मैं खो गया दिल मेरा कहो धूंदू कहां चान घटता हो घटे अपनी मुहबत न हो कम प्यारी की दुनिया में ये पहला पदम हो ओ पहला पदम बड़े अर्मानों से रखा है बलं तेरी पसं वो बलं तेरी पसं प्यारी की दुनिया में ये पहला पदम हो ओ पहला पदम मेरी नईया को किनारे का इंतजार नहीं तेरा हाँ चल हो तो पतवार भी दरकार नहीं तेरे होते हुए क्यों हो मुझे तूफान का गम मुझे तूफान का गम प्यार की दुनिया में ये पहला कदम हो पहला कदम बड़े अर्मानों से रखा है बलम तेरी पसं ओ बलम तेरी पसं प्यार की दुनिया में ये पहला कदम हो पहला कदम हाँ मगर भाई गीत बाना रेडियो प्रोग्राम से मैं कैसे जोड़ा ये भी सुन लीजे साल था 1951 मैंने अपने बड़े भाई और गुरू हमीत सायानी के साया में ओल इंडिया रेडियो यानी आकाशवानी पर इंग्लिश ब्रोडकास्टिंग तो बहुत कर ली थे मगर नए भारत का नए नजवान होने के नातिव मैंने चाहा के अब मैं ओल इंडिया रेडियो पर देश की भाईशा हिंदी में भी बोलू जिसे मैं लिखतों काफी अच्छी तरह लेता था मगर मेरी हिंदी और उर्दू की बातचीत में इंग्लिश के अलावा गुजराती और मराठी का भी बातशर था बंबई की पैदाश थी ना तो इसलिए ओल इंडिया रेडियो वालों ने मुझे हिंदी प्रोग्राम के लिए बिलकुल रिजेक्ट कर दिया यानि के फेल जिया तो इस पर मेरा दिल तूट सा गया और तूट कर कहने लगा ऐ घ्म में दिल क्या करूँ ऐ वहषते दिल क्या करूँ क्या करूँ, क्या करूँ, ऐ घमे दिल क्या करूँ ऐ वहशते दिल क्या करूँ क्या करूँ, क्या करूँ, ऐ घमे दिल क्या करूँ ये रुपहली च्छाओं ये आकाश परतारों का जार ये रुपहली च्छाओं ये आकाश परतारों का जार जैसे सूफी का तसवर जैसे आशिक का ख्यार आ लेकिन कौन समझे कौन जाने जी का हाल एगमे दिल क्या करूँ एगमे दिल क्या करूँ क्या करूँ, क्या करूँ, ऐ रमें दिल क्या करूँ रास्ते में रुकते दम लूँ, ये मेरी आदत नहीं रास्ते में रुकते दम लूँ, ये मेरी आदत नहीं लोट कर वापस चला जाओं, मेरी फितरत नहीं और कोई हम नवा मिल जाए ये तिसमत नहीं ए गमें दिल क्या करूँ, ए वहशते दिल क्या करूँ, क्या करूँ, क्या करूँ, ए गमें दिल क्या करूँ वैसे भई ओल इंडिया रेडियो ने जो मुझे हिंदी में फेल किया था न वो उनकी तरफ से तो बिल्कुल सही था और वाजब था मगर उससे जो चूट मुझे लगी थी न उसका घाओ करीब 15 मरसों बाद सुनिये के कैसे भरा एक बार मैं उस जमाने के नए स्टार आमेताब बच्चन को इंटर्विव कर रहा था और बहुत तारीफ कर रहा था उनकी खरचदार आवास की तो आमेताब बोले ने ने एक मिनट ठेरिये मैं आप से कुछ पूछना चाहता हूँ हाँ हाँ जरूर फरमाईए और वो ये है कि आप लोग मेरी आवास की इतनी तारीफ क्यों करते है भई तारीफ तो करनी ही चाहिए क्योंके अमेताब साब आपकी आवास है ही बड़ी अच्छी हमिन साब मैं तो ऐसा नहीं समझता हूँ अरे मगर आखर क्यों भई इसकी वज़े है कॉलिज खत्म करने के बाद और नौकरी करने से पहले मैं दिली में मैंने सोचा की रेडियो के उपर कुछ प्लेज करने चाहिए और इसके लिए मैं वाइस टेस्ट के लिए गया रेडियो पर और वहाँ पर उने मुझे रिजेक्ट कर दिया जी हाँ दो बार गया मैं एक बार अंग्रेजी के लिए एक बार हिंदी के लिए और उनकी एक बहुत ही खुबसूरे चिट्टी मुझे मिली जिसमें लिखा था वी रिग्रेट तो इन्फॉर्म यू तट यर वाइस इस उनसूटबल फर आपर पॉर्पस तो बैनोर आयू तब जाकर मुझे महसूस हुआ कि अरे जब आमेता बच्चन जैसे घजब के बोलने वाले को रेडियो ने फेल कर दिया था तो साहब मैतून के मुकाबले में कुछ भी नहीं था खैर साहब छोड़िए इस बात को अब गीत माला की और मेरी कहानी मज़े से बढ़ती है और आगे सारे गामा कारवा डिजिटल ओडियो प्लेयर इस तौफे में है पाँच हजार सुनेहरे गाने और कुछ यादे इत्वाक से बंबई के जिस सेंजेवेस कॉलेज में मैं पढ़ रहा था उसी में बने हुए एक ट्रेनिंग स्टूडियो में रेडियो सिलॉन के प्रोग्राम रिकोर्ड होने शुरू हुए थे और मैं स्टूडियो में घुसकर वहाँ हिंदी प्रोग्रामों की रिकोर्डिंग सुना करता था खास तोर पर एक म्यूजिकल प्रोग्राम था जिसमें ने ने अभरते हुए सिंगद आकर गया करते थे बड़े रोमेंटिक प्यार भरे गाने एक गाना जो मुझ जैसे मामूली नाकाव और कड़के मजनू को बहुत पसंद था वो गीत उस प्रोग्राम में नौजवान महिंदर कपूर अकसर गया करते थे अकेले में वो घबराते तो हूंगे वैसे वो ओरिजिनल गीत किसने गाया था लीजिए आप खुद पहचानी अकेले में वो घबराते तो हूंगे मिटा के मुझ को पच्टाते तो हूंगे अकेले में हमारी याद आजाती तो होगी हमारी याद आजाती तो होगी अचानक वो तडप जाते तो हूंगे हचानक वो तडप जाते तो हूंगे अकेले में वो दिन खाए वो दिन हाए रे वो दिन हाए वो दिन हाए रे वो दिन वो दिन उनको भी याद आते तो हूंगे वो दिन उनको भी याद आते तो हूंगे अकेले में पतंगे अपने दोनों पर जलाकर पतंगे अपने दोनों पर जलाकर हमारी याद दिन्वाते तो हूंगे हमारी याद दिन्वाते तो हूंगे बारहाल बैनौर भाईयो अब अब आता है गीत माला के जनम का सीन हाँ भाई जनम का सीन है तो बच्चे को रोना तो चाहिए ना है हुआ यूँ कि मुझे रेडियो सेलॉन के हिंदी प्रोग्रामों में छोटे छोटे का मिलने ही लगे थे कि एक दिन मुझसे कहा गया मिस्टर अमीन सायानी क्या तुम तयार हो सिर्फ पच्चेस रुपए के पगार यानि के तनखा में एक टूथपेस बनाने वारी कमपनी के आदे घंटे के नए म्यूजिकल कॉम्पटिशन वाले रेडियो प्रोग्राम को लिखने प्रोड्यूस करने और बोलने के लिए और साथ ही सौ रुपए के जैकपॉट के लिए आने वाली चिठियां चेक करने के लिए तुछ साब मैं तो कड़का था ही मैंने दी सल्यूट और कहा येस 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 सर तो बस फिर मिल गया मुझे वो प्रोग्राम जिसका गीत माला पड़ा नाम और मैंने खुशी से उचल कर स् रोमेंस अपनी गीत माला से दिल नाचेरी चेम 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 चे तार आररांथा ही तार facet लेके प्यारा गए गुल्शन में बनकर बाहार आगए है देखो कलियों को आई हसी बादल की च्छाया में नाचे बुक्त थुजए तो पिर क्या है हम तर घ्रदलम ब्हुंद हुआ हुआ कहता है दिल मेरा चलिये वहाँ हर दिन हो सावन ही सावन जहाँ हम तुम हो रिम जिम का एक साज हो वस तेरी और मेरी आवाज हो गाये मिल मिल के हर दम तारारा तारमपम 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 कररी अररी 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 बैनों वायो उस जमाने में कई बड़े बड़े सिंगिंग स्टास मौजूद थे फिल्मी दुनिया में जैसे हसीन सुरया जिनोंने खुद गाया था ये गाना और उस फिल्म में स्क्रीन पर उनके साथ कौन थे यादा है आपको यह राज कपूर तो जरा सुनिए हिरोईन सुरया ही की आवाज में राज कपूर और उस तारारी वाले गीत के बारे में इस सीन में मेरी दो चोटियां थी राज बार बार मेरी चोटियां खेंच लेते थे कभी मेरे बाल बिगड़ जाते थे और कभी मिया कारदार बिगड़ जाते थे और राज कह देते थे कि क्या करूँ सुरया की चोटियां मुझसे आदतन खिच जाती है अमीन सहाब रात काफी ढल चुकी थी और तारारी अभी आदा ही पिक्चराइस हुआ था उस पर हम दोनों का नींद के मारे वो बुरा हाल था कि तारारी एक तो वाल्ट्स रिदम में था नाचते हुए हम दोनों के पाउं पर पाउं आ जाते थे कारदार सहब ने हमें जगाने के लिए एक तरकीब निका लिए अच्छा अच्छा वो क्या तरकीब थी सुरया जी वो ये थी कि आधी गाने के बाद उन्होंने सीन इस तरह जमाया कि जैसे बरसात हो रही है और हम पाने में भीगते हुए भी गा रही है बस साहब स्टूडियो के जरने खुल गए और उसके साथ ही हम दोनों की आँख भी खुल गई अब जरा ये सुनी बैनों भाईयों के 1952 में जब गीतमाना का प्रोग्राम रेडियो सिलॉन पर शुरू होने वारा था तो उन दिनों किसी को पता ही नहीं था रेडियो सिलॉन की लाजवाब पॉप्लारिटी के बारे में असल में वज़े ये थी कि रेडियो सिलॉन पर ज्यादातर हमारा फिल्मी संगीती बचता था जिसका गूल्डन पिरेड देने के सुनहरा दोर शुरू हो चुका था और आल इंडियो रेडियो ने न जाने क्यों फिल्मी की बजाना बिल्कुल बंद कर दिया था तो इसका नतीजा ये हुआ कि जहां ये सूचा जा रहा था कि गीत मला के पहले प्रोग्राम के कॉम्पटिशन के लिए चालीस पचास सौ से ज्यादा क्या ही चिट्टियां आएंगी वहाँ चिट्टियां आईं कितनी नो हजार भाई पहले तो मैं उचला के वाँ प्रोग्राम हिट मगर फिर फारण मैं सर पकड़ कर बैट गया और बोला हाई सारे खतों की चेकिंग भी तो मुझे अकेले ही को तो करनी है मगर शुकर है बनार भाईयो के फिर मुझे नसर थोड़ी सी मदद मिली बलके बहुत सारी हिम्मत भी मिली क्योंके मुझे यू लगा जैसे मेरी उल्जन देखकर गीत माला के सुनने वाले और गीत माला के गीत मुझसे कह रहे हूं मान मेरा एहसान अरे नादान के मैंने तुझ से किया है प्यार मेरी नजर की धूप न भरती रूप तो होता हुसन तेरा बेकार मैंने तुझ से किया है प्यार मान मेरा एहसान अरे नादान के मैंने तुझ से किया है प्यार मैंने तुझ से किया है प्यार पुल्फत न सही न परत ही सही ओ पुल्फत न सही न परत ही सही इसको भी मुहबबत कहते हैं तू लाख चुपाए धेद मगर हम दिल में समाए रहते हैं तेरे भी दिल में आग उठी है जाग जबां से चाहि न कर इकरार मैंने तुझ से किया है प्यार मेरी नजर की धूप न भरती रूप तो होता हुसन तेरा बेकार मैंने तुझ से किया है प्यार अपना न बना लू तुझ को अगर अपना न बना लू तुझ को अगर इक रोज तो मेरा नाम नहीं पथर का जिगर पानी कर दूँ ये तो कोई मुश्किल काम नहीं छोड़ते अब ये खेल तु कर ले मेल मेरे संग मान ले अपनी हार मैंने तुझ से किया है प्यार मान मिरा इहसान अरे नादान के मैंने तुझ से किया है प्यार मैंने तुझ से किया है प्यार तेंक यू थेंक यू बैन और भायू आपने 1952 के उस पहले प्रोग्राम से लेकर गीतमाला की जीवन के पूरे करीब 45 वरसों तक इसे बहुत बहुत प्यार दिया रेडियो सेलॉन पर भी यानि श्री लंका ब्रोडकास्टिंग कॉर्परेशन पर भी और बाद में ओल इंडिया रेडियो की विवदभारती स्टेशनों पर भी अच्छा खैर साब आप लोटाईए गीतमाला के शुरू के दिनों में फिर से हैं 1952 की गीतमालाओं में कभी-कभी मैं कुछ गाने उससे भी पुराने जमाने के बजाय करता था खास कर दो महान गायकों के जिन में से एक थे पंकज मलिक पंकज मलिक के गाने तो मुझे बजपनी से बहुत पसंथे साब क्योंके वो करीब-करीब सभी गाने बड़े जोश के साथ गाया करते थे जैसे कोई पहलवान गा रहा हो या कोई सिपाही गा रहा हो खास कर एक गी था जिसके बोल तो मुझे बराबर समझ में नहीं आते थे उन दनों मगर मैं यही सोचा करता था कि अरे वा ये गाना जरूर कोई सोल्जर गाता होगा जब वो अपने फ्रेंड से मिलने को जाता होगा आना आतिया मिलने को जाता होगा आतिया मिलने को जाता होगा काटे बित्रा के चलूँ पानी धलका के चलूँ दुख के लिए देख रखों दुख के लिए देख रखों पहले दुख उठाना दिया मिलने को जाना दिया मिलने को जाना आतिया मिलने को जाता होगा आतिया मिलने को जाना दियरे दियरे दबे दबे पाउ को बढ़ाना आतिया मिलने को जाना आतिया मिलने को जाना आतिया मिलने को जाना बुझे दिये या धेरी रात आखों पर दोनों हान बुझे दिये या धेरी रात आखों पर दोनों हान केते कटे कथन बार केते कथन बार चल की आजमाना पिया मिलने को जाना आतिया मिलने को जाना जाना पिया मिलने को जाना जाना पिया मिलने को जाना पिया मिलने को जाना मगर बहनोर भाईयो यू वोन्ट बिलीव के अभी कुछी साल पहले मैंने टीवी के एक मुजिकल कॉम्पिटिशन में एक मॉडर्न से दस साल के लड़के को यही पिया मिलन को जाना गाते हुए सुना था तो इससे लगता है कि उन पुराने गीतों में कुछ तो बात थी जरूर जो उन्हें सदा बाहर बनाया रखती है और दोस्तों आज भी दुनिया में जहां जहां मेरे रेडियो प्रोग्राम बचते हैं ना तो कई बार नौजवान सुनने वाले भी खास तौर पर नौजवान मुझे लिखकर बताती है कि अमीन अंकल ओल्दो वी लव टोड़ेज फास टेंपो धूमधाम स्विंगिंग म्यूजिक मगर कभी कभी आप पुराने स्वीट इंजेंटल रोमेंटिक गाने बजाते हैं ना तो वो भी हमें बहुत अच्छे लगते हैं तो ओके स्वीराट ल एक और स्वीट गाना सुरो तिरे नैनों ने जोरी किया मेरा छोटा सा दिया पर देशिया है तिरे नैनों ने जोरी किया जाने के सजा तू किया तेरी मिठी बातने तेरा मेरा प्यार हुआ पहली मुला गात में जाने के सजा तू किया तेरी मिठी बातने तेरा मेरा प्यार हुआ पहली मुला गात में पहली मुला गात में है तेरे नैनों ने तेरे नैनों ने जोरी किया मेरा छोटा सा जिया पर दे दिया है तेरे नैनों ने तेरे नैनों ने जोरी किया हाथों में हाथ लेके कभी दिना छोड़ना प्यार किये तोर सया बांद के न तोड़ना हाथों में हाथ लेके कभी दिना छोड़ना प्यार किये तोर सया बांद के न तोड़ना हाए तेरे नैनों ने तेरे नैनों ने जोरी किया मेरा छोटा सा जिया पर दे दिया हाए तेरे नैनों ने तेरे नैनों ने जोरी किया मेरा छोटा सा जिया पर दे दिया हाए तेरे नैनों ने तेरे नैनों ने जोरी किया बहनोर भाईयो ये मेरी खुश खिस्मती है कि गीत माला के जरीए और जो रेडियो पबलिसिटी बड़ी बड़ी फिल्मों की मैं उन दूनों किया करता था उसके वजे से मुझे उस जमाने के सभी बड़े बड़े गायकों गायकाओं शायरों और संगीतकारों और फिल्म किमार का एक अनोखा इंटर्व्यू रिकाओड किया एक फिल्मी मुखदमे की शकल में जिसमें वो खुद मुल्जिम भी बने और जजज भी बने पहले तो भई कुछ बातचीत होती रही उनके गाने वाने की मगर उसके बाद जज किशोर कुमार ने बात छेड़ी किशोर की एक्टिंग के बारे वे मगर फिर तुझे एक्टिंग शुरू करने की क्या जरूरत थी पकले इसके लिए भी आप मेरे बड़े भाई पर केस कीजिए उन्होंने मुझे जबरदस्ती पकड़कर एक फिल्म कनीज में एक छोटा सो रोल दिलवा दिया और वो रोल वो रोल भी क्या पागल का जिसमें मैंने आधी मूश लगा कर एक घीद भी गाया है तो वो गाना अदालत को सुनाया जाए हम अपने कान बन कर लेते हैं गाओ तो महनों रही ostr सुना आपने किशूर कुमार ने बता कि उनकी पहली फिल्म जो थी as an actor उसका नाम था कनीज और भई अब मैं लौट आता हूँ आपके पास गीत महला की छाओं में जहां बैठें बैठें अब यू लगता है कि राहत हो गई है और वो देखिए का प्यारा मेरी चांद नी बिछड गई मेरे घर में हुआ अधियारा जगमग जगमग करता निकला चांद गुनम का प्यारा ये मदमाची रात ये ठंदी ठंदी हवा के जोके तिर बिना मेरे सूने जिगर में विरहा की अगनी फूके जिल मिल जिल मिल थारे दमक दे जगमग है जग सारा मेरी चांद नी बिछड गई मेरे धर में हुआ अधियारा जगमग जगमग करता निकला चांद गुनम का प्यारा साद की शीतल शीतल किरने विरहा के बान चलाए रात चांद नी जिया जलाए अंगु में आग लगाए ये बसंद की रात मैं सुलगो जैसे कोई अंगारा मेरी चांद नी बिछड गई मेरे घर में हुआ अधियारा जगमग जगमग करता निकला चांद गुनम का प्यारा अरे साद क्या बताओं आपको किशुर कुमार की तो इतनी यादे हैं मेरे दिल और दमाग में कि दिन भर बोलू तो भी खत्म नहों मगर डरता हूँ कि अगर मैं ज़्यादा बोला ना तो कहीं उनकी आत्मा आकर मुझे टोक न दे ऐसे अमीन भाई तुम बहुत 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 बोर करने लगे हो अरे किशुर्दा भला इसी में है कि तुम चुप हो जाओ नहीं किशुर्दा बस थोड़ा और बोल लेता हूँ प्लीज प्लीज नहीं आपके बारे में नहीं गीत माला के पुराने चाहने वालों के बारे में ऐसा तो ठीक है थैंक यू थैंक यू बेरे माच किशुर्दा तो बैन और भायू गीत माला की चाहों में के इस वॉल्यूम में मैंने अभी कुछ देर पहले गीत माला के एक शानदार शूता फैन का नाम लिया था अनिल भारगव जिनके पास इस प्रोग्राम की इतनी सारी जानकारी है के मेरे पास भी नहीं है अतनी और गीत माला की चाहों में के आने वाले वॉल्यूम्स में ऐसे और भी कई जोर्दार वफदार पुराने फैन्स के नाम आएंगे जियां और इनके अलावा उन बहुत सारे रेडियो कलब्स यानि शोता संगों के भी नाम आएंगे जिन्होंने गीत माला की लोक प्रेता में चार शान लगा दिये हैं और इसके अलावा कई मज़ेदार घटनाएं भी आएंगी उस धूम मचाने वाली रेडियो प्रोग्राम की धमाकेदार जवानी और मीठे से बचपन की हम पुरकत के से न सकूंगी से न सकूंगी रोंगी कुछ के न सकूंगी दुश्मन है सारा जहां जाओं कहां तेरी उल्पत है जीने का बस एक बहना देखो देखो हसेन जमाना हसेन जमाना रात गुजारूं गिन गिन तारे गिन गिन तारे कैसे आओं पास तुहारे तुम हो कही मैं कही तुम हो कही मैं कही जन नहीं हाई दुनिया ने दिल का मेरे गम न जना देखो देखो हसेन जमाना कोई दिल का दर्द न जने दर्द न जने अपने भी अब है बेगाने रो रो के कहता है दिल रो रो के कहता है दिल आसा जन मिल आँ बस इतना ही सुनने मेरा है पसाना देखो देखो हसेन जमाना हसेन जमाना मेरे बच्चपन के साथ भी मुझे भूल न जना देखो देखो हसेन जमाना हसेन जमाना दोस्तों गीत माला के बच्चपन से आजाद भारत का बच्चपन भी जोड़ा हुआ था अंग्रेजों से आजादी तो मिल चुकी थी मगर हिंदुस्तान का आधा दिल और आधा बदन कटकर पाकिस्तान में ढल चुका था बटवारे के खुन खरावे के शूलों को महात्मा गांधी जी की हत्या और हवा दे चुकी थी ऐसे में नफरत के घाओ भरने में अमन और शांती का अमरित चड़कने में और प्यार महबत के दीब जलाने में बहुत बड़ा काम कर रहे थे हमारी हिंदी फिल्मों के मधुर गीत और यही काम आपकी गीतमाला भी उमर भर करती रही उन शांदार गीतों के सारे और बेरों भाईो आज गीतमाला की च्छाओं में भी मैं आपसे बिंती करता हूँ के पुरानी भी और नई भी सारी कड़वा हटें सारी नफरत हटाईए अपने दिल से बलके दिल पर हाथ रखकर अपने गुजरे हुए सुहाने जमानी की खुश्बुएं समेटी वरना अगर आप अपनी उन सुहानी पुरानी यादों को भूल गए ना तो वो यादे तड़प कर कहेंगी जो मैं सा जानती के प्रीच के दुख हो है ओ नगर ठिंडोरा पीटती के प्रीच न करियो कोई मुहे बूल गए सावरिया मुहे बूल गए सावरिया बूल गए सावरिया आवन कहे गए अजहुन आए आवन कहे गए अजहुन आए ली निना मोरी खबरिया मुहे बूल गए सावरिया बूल गए सावरिया दिल को दिये क्यों दुख बिरहा के तोड़ दिया क्यों महल बना के दिल को दिये क्यों दुख बिरहा के तोड़ दिया क्यों महल बना के आस दिला के ओ बे दर दी आस दिला के ओ बे दर दिल फिर लिका है नजरिया मोहे भूल गए सावरिया भूल गए सावरिया नेन कहे रो रोके सजना देख चुके हम प्यार का सपना प्रीत है जूटी प्रीतम जूटा प्रीत है जूटी प्रीतम जूटा जूटी है सारी नगरिया मोहे भूल गए सावरिया भूल गए सावरिया गम के सुरीले सायों का ये गीत सुनकर बहन और भाईयों आपको वो हसीन चहरा भी याद आ गया होगा जिसने स्क्रीन पर ये गीत अदा किया था जिहां मीना कुमारी है तो आप मीना कुमारी ही के मधोर आवास को मैं माजी के धुंदलकों से निकाल कर आपको सुनवाता हूँ कि मेरे एक इंटर्वियू में मीना जी ने मोहे भूल गए सावरिया वाले गीत की सुरों के मलका को कैसी शांदार सलामी दी थी लता मंगे शकर उनकी दर्खास जो उन्होंने बेहतरीन गायका के इनाम पाने पर इनाम देने वालों से की थी आपने भी सुनी होगी न कौन सी दर्खास मीना जी यहीं के अब आइंदा मुझे ये नाम ना दिया जाए बलके उन नए कलाकारों को दिया जाए जिनका ये हक है उन्होंने होसला बढ़ाने को हक कहकर कितनी बड़ी बात की जैसे किसी शेहनशा ने किसी अंजाने बिना ताज की बाशा को पहचान कर उसके लिए अपना तक्त छोड़ दिया हो बहन और भाईयो ऐसे सभी ओल टाइम ग्रेट प्लेबैक संगस की आवाजें भी और सभी महान संगीतकारों और गीतकारों का काम भी मैं पेश करने की कोशिष कर रहा हूँ गीत माला की च्छाओ में तो बस आप एक के बाद एक गीत माला की च्छाओ में के सभी वालिम सुनते रहेगा अपनी गर्ल्फरेंड या अपने बॉइफरेंड के साथ नहीं नहीं गर्फरेंड वैसे बीवी भी तो हो सकती है ना और बॉइफरेंड क्या पती नहीं हो सकता साथ मिलकर प्यार की सुरीले सपनों का मजा लेने के लिए बस तो भई अब ये कबाब में हड़ी या नि आपका रेडियो साथी अमीन सायानी अगले वॉल्यूम तक चुप के से जाता है खिसक और आप हाथ में हाथ लेकर करते रहिए दिल लगी बाई तुमसे मुझे मिला दिया मस्ती भरी हवा चली असने लगी कली कली तुमसे मुझे मिला दिया दिल में समा गए सजन फूल खिले चमन चमन प्यार भी मुझे मुझे रा दिया ऐसा बदल गया समा बदले जमीन आशुमा चोड़ के जग बना लिया प्यार ने एक नया जहां आई धटाए छूमके निल गदन को छूमके हमका निशा मिटा दिया पहले कोई खुशे न थी दिल की कली थी न थी तेरे नदर चला न था जिंदे की जिंदे की न थी तेरे पदम की आहते बन गए मुश्प राहते मेरा जहां बता गया West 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 झाल झाल